हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर dvighat samikaran. फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि बोर्ड के एग्जाम में dvighat samikaran से 4 से 5 नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। फ्रेंड्स, इसमें से हम आज देखेंगे dvighat samikaran बनाना। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका एक समीकरण आपका दिया रहता है कि a x square plus b x plus c equal to zero, इस रूप में आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देता है। ठीक है, इसमें से आपको पूछ दे दे, पूछ देगा कि मूलों का योग बताइए, मूलों का गुणनफल बताइए या dvighat samikaran बना के दिखाइए। तो फ्रेंड्स, पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं कि यहाँ पे मूलों का योग देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम मान लेते हैं मूल अल्फा और बीटा है, तो यहाँ पे मूलों का योग अल्फा प्लस बीटा, यहाँ पे अल्फा है, alpha plus beta equal to होता है, यहाँ पे माइनस बी अपान ए होता है। ठीक है, ये याद रखिएगा कि मूलों का योग क्या होता है, alpha plus beta equal to minus b upon a, यानी कि यहाँ पे यक्स का गुणांक तो माइनस बी लिख देंगे, यहाँ पे यक्स स्क्वायर का गुणांक लिखेंगे। इसको देखना है तो इस तरह भी देख सकते हैं कि माइनस यक्स का गुणांक, यक्स का गुणांक अपान यक्स स्क्वायर का गुणांक, यक्स स्क्वायर का गुणांक। तो फ्रेंड्स सीधे आप याद रखिएगा कि माइनस बी बटा के ए होता है। ठीक है, मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल होता है कि अल्फा इंटू बीटा, ये क्या होगा, सी अपान ए होता है, सी अपान ए होता है। ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा कि मूलों का योग कितना होता है, alpha plus beta equal to minus b upon a होता है। मूलों का गुणनफल होता है सी अपान ए। ठीक है, सी मतलब होता है अचर पदों का गुण गुणांक और ए मतलब होता है यक्स स्क्वायर का गुणांक। इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। चलिए dvighat samikaran बनाना पहले देखते हैं, फिर इस पे हम कई एग्जाम्पल लगाएंगे जिससे आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। देखिए dvighat samikaran के क्या होता है फ्रेंड्स, तो आप याद रखिएगा dvighat samikaran का कि सीधे याद रखिएगा कि यक्स स्क्वायर माइनस कोष्ठ में अल्फा प्लस बीटा यक्स हो जाएगा plus alpha into beta equal to zero. यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा का मान अल्फा इंटू बीटा का मान रख देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, dvighat samikaran बनके तैयार हो जाएगा। ये था आपका dvighat samikaran. ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स इस पे हम एक दो एग्जाम्पल लगाते हैं जिससे आपका सभी डाउट जो होते हैं क्लियर हो जाते हैं। आपके सामने एग्जाम्पल है कि पाँच एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो इक्वल टू जीरो के मूलों का योग एवं गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सवाल तभी आपसे लग सकता है जब अभी ऊपर जो फार्मूला बताया है कि मूलों का योग और मूलों का गुणनफल का फार्मूला क्या होता है, और जब तक फार्मूला आपको नहीं पता है तब तक इसको लगाना आपके लिए आसान नहीं है, लेकिन वो फार्मूला आपको पता है तो आप सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे आप कि यहाँ पे लिखेंगे मूलों का योग, ठीक है, मूलों का योग, ठीक है। अब मूलों का योग का फार्मूला क्या होता है, alpha plus beta equal to क्या होता है, माइनस बी बटा के ए। अभी ऊपर आपको बताए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हल कीजिए, देखिए माइनस है, यहाँ बी का मान क्या है, तो देखिए फ्रेंड्स बी का मान ये है, ठीक है, ये बी का मान है, तो कोष्टक में लिखेंगे माइनस तीन, ये बी का मान हो जाएगा। फिर इसके बाद सी का मान क्या, सॉरी दोस्तों ए का मान क्या हो जाएगा पाँच, यहाँ पाँच रख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कोष्टक के बाद माइनस का चिन्ह, तो माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस, यानी तीन बटा के पाँच। ये आपका क्या हो जाएगा मूलों का योग, मूलों का योग हो जाएगा तीन बटा के पाँच। इसी प्रकार आपका मूलों का योग पूछा था और पूछा है मूलों का गुणनफल, यहाँ पे लिखेंगे मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल। देखिए मूलों का गुणनफल मतलब होता है अल्फा इंटू बीटा, और अल्फा इंटू बीटा मतलब होता है सी बटा के ए। यहाँ सी का मान क्या है फ्रेंड्स, सी का मान आपका दो है, तो यहाँ पे दो रखेंगे। ए का मान कितना है फ्रेंड्स, ए का मान मतलब यक्स स्क्वायर का गुणांक अभी ऊपर फार्मूला में बताया फ्रेंड्स, वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पे ए का मान पाँच, यहाँ पे हो जाएगा पाँच, और यही फ्रेंड्स क्या होगा आपका आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं जिससे हम देखेंगे कि dvighat samikaran कैसे बनाया जाता है। आपके सामने एग्जाम्पल है कि यदि मूलों का योग चार एवं गुणनफल पाँच हो तो dvighat samikaran लिखिए, अर्थात आपको dvighat samikaran बनाना है। तो फ्रेंड्स देखिए अभी ऊपर फार्मूला आपको dvighat samikaran का बताए हैं, उसी फार्मूला को यहाँ पे दोबारा लिखेंगे और बताएंगे। पहले इसमें लिख लेते हैं कि दिया क्या है। मूलों का योग दिया है कि अल्फा प्लस बीटा, ये मूलों का योग मतलब होता है alpha plus beta equal to कितना दिया है चार, ठीक है। और गुणनफल कितना दिया है इसका, अल्फा इंटू बीटा मान कितना दिया है पाँच दिया है। देखिए फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि dvighat samikaran क्या होता है। dvighat samikaran, dvighat samikaran farmula आपको बताया है क्या कि x square minus कोष्ठ में alpha plus beta x plus alpha into beta equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे सिर्फ मान रख दीजिए आप, चलिए रखते हैं x square minus alpha plus beta का मान कितना दिया है चार, तो यहाँ पे लिखेंगे चार, यक्स है तो यक्स रख लीजिए, प्लस अल्फा इंटू बीटा का मान कितना दिया है पाँच, तो पाँच रख लीजिए और बराबर जीरो कर लीजिए। और यही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका dvighat samikaran होगा। तो इस प्रकार से आप सिंपल तरीका से मूलों का योगफल, मूलों का गुणनफल और dvighat samikaran ज्ञात कर सकते हैं। और ये फ्रेंड्स इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आप बोर्ड का पेपर लेके देख सकते हैं कि इस टॉपिक से कितने प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।